हेलो स्टुदेंट्स तो अभी हम क्या पढ़ रहा है कि मैगनेटिक फोर्स और मोविंग चार्ज इनिफॉर्म मैगनेटिक फिल्ड है ना उसका टाइप हम बढ़ रहे हैं मैंने बताया था कि जब भी क्या होगा किसी भी चार्ज पार्डिकल को मैगनेटिक फिल्ड में फेक होगे तो उस पर क्या होगा चार्ज पार्डिकल क्या होगा उसमें मैगनेटिक फोर्स लग भी सकता है नहीं भी लग सकता है वो डिपेंड कर रहा है कि velocity vector and magnetic field vector के बीच angle क्या है है ना ठीक है तो हमने क्या किya कि magnetic force on the moving charge in the magnetic field को दो type में हमने डिवाइड किया है पहला type क्या है कि क्या होगा कि when the magnetic field is uniform and उस uniform magnetic field में हम क्या करे है charge को project करे है या फेक रहे है तो हमने देखा था कि जब भी क्या होगा हमने जनरल पहले देखा था कि magnetic force होता क्या है तो magnetic force क्या होता है Q into V cross V I mean charge into cross product of velocity vector and magnetic field vector यह जनरल इजल्ट है किसी भी field में आप magnetic field में रखो आइदर field क्या होगा इनिफॉर्म होगा नॉन इनिफॉर्म होगा तो magnetic force क्या होगा यह लेगा ठीक है यहां Q को क्या करना है साहिन के साथ consider करना है है ना तब मैंने बताया था कि यदि पॉजिटीव होगा तो FM का जो direction होगा V cross V के direction में होगा यदि निगेटीव होगा तो FM का जो direction होगा V cross V के क्या होगा अब पॉजिट आक्शन होगा इसके बाव हमने परस्ट टाइप कंसीलिर किया था कि फिल्ड क्या है कि और पहले अमने देखा कि क्या एक मैगनेटिक फिल्ड और तो क्या हो जाएगा undeviate कर जाएगा क्या हो जाएगा undeviate कर जाएगा ठीक है तो दूसरा क्या होगा undeviate कर जाएगा या मिन क्या होगा state line के लॉग गोग करेगा दूसरा हमने देखा था कि यदि कोई भी particle क्या है उसके charge हो और उसको magnetic field के लॉग हम फैकेंगे तभी भी क्या होगा उस पे magnetic force क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा और पार्टिकल भी पार्टिकल क्या होगा constant velocity से क्या होगा state line के along क्या होगा मूप करेगा I mean trajectory जो होगा या path जो होगा क्या होगा state line होगा इस second case था third case हमने यह देखा था कि किसी भी charge पार्टिकल को I mean charge और chargeless पार्टिकल को यदि magnetic field में release कर दे है magnetic field किसी भी type का हो uniform हो या non-uniform हो तो velocity जब 0 हो जाएगा release का मतलब क्या होगा velocity 0 हो गया तो उस case में again magnetic force क्या होगा 0 होगा and particle जो क्या होगा always क्या होगा rest में ही रहेगा ठीक है क्या होगा rest में ही रहेगा ठीक है उसके बाद थोर्ट case हमने क्या देखा था कि magnetic field क्या होगा magnetic field क्या होगा uniform होगा और उसमें charge particle को हमने क्या क्या magnetic field के perpendicular क्या क्या project किया और मैंने बताया कि bars ऐसे हम नहीं है कि मालनों कि इस region में, थोड़े से region में magnetic field हमने बाहर से फैंक दिया है, ऐसा कुछ नहीं है, वो case अलग है, already किया है कि field जो है, I mean region जो है, वीड दब दख क्या होगा, magnetic field region is very large, और हमने क्या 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 क्या, उसको magnetic field के perpendicularly क्या क्या प्रजेक्ट कर दिया, उस case में, जो charge particle जो होता है, क्या होता है, circular path पे क्या हैगा, क्या होगा, move करेगा, और यहाँ जो centripetal force होगा, वो कौन प्रवाइट करेगा, magnetic force, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, बी और बी पे क्या होगा, perpendicular होगा, ठीक है, तो whenever charge particle is projected in the uniform magnetic field, perpendicular to the field, then the charge particle will move on the circular path, है नो, with constant speed, speed क्या होगा, क्योंकि magnetic force का क्या होता है, इसको कल मैंने बता है, कि इसको हम deflecting force भी बोलते है, कि magnetic force may or may not deflect on the moving charge particle in the uniform, deflect भी कर सकता है, और नहीं भी deflect कर सकता है, वो डिपेंड करता है कि magnetic field और velocity vector के बीच एंगल क्या है, तो हमने यह देखा था, कि देखो ही क्या है, यह ही magnetic field है, क्या है, magnetic field क्या है, inside the cab, into the cab, board है, और इस board में हमने इस plane में क्या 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 है, एक positive charge particle को क्या क्या हमने project कर दी आधर, वी velocity से, तो इसमें क्या होगा, magnetic force भाले क्या होगा, ऐसे लाएगा, तो क्या होगा, देखो, B cross, B, देखो गेंसे इदर, तो इ에 क्या होगा, फिर ऐसे ऐसे क्या होगा, ज्योंप करेगा, तो क्या होगा, anti clockwise CHARGE PARTICLE क्या होगा, ज्योंप करेगा, और ये क्या होगा, circular path मोळ च्योंप करेगा, अब आपसे question क्या पूछा जाएगा, कि यदि ये चार्ज पार्टिकल सर्कुलर पात में मुप कर रहा है और ये मोशन क्या होगा इस इस केस में स्पीड क्या होगा कॉंसेंट होगा जब कोई भी पार्टिकल सर्कुलर पात में मुप करता है और कॉंसेंट स्पीड से करता है तो उसको उस मोशन क्या बोलते हैं उन तो आप से पूछा जाएगा कि radius of the circle क्या होगा एक कई बार पूछा गया भी हम देखेंगे नुमरीकल भी देखेंगे इसमें तो radius r क्या है मैंने बताया था कि यहां कल बताया था कि magnetic force क्या हो जाएगा qbb हो जाएगा क्या हो क्योंकि velocity और velocity vector और magnetic field के भी चेंगल क्या है 90 degree है तो qbb equal to क्या होगा mb square upon r और वहाँ से जब अप लिको गए तो r equal to क्या होगा mb upon qb equal to p upon क्या होगा qb p क्या है linear momentum q क्या है charge और b क्या है magnetic field strength ठीक है या magnetic flux density भी इसको बोलते है आगे जब हम पढ़ेंगे ठीक है तो यहां तक हम आये थे तो radius जो है क्या क्या चीज़ पर depend करेगा mass velocity charge end क्या होगा magnetic field यह क्या होगा p qb अब यहां यह भी हो सकता है कई cases होगे है देखो ध्यान से कि यदि magnetic field क्या होगा uniform होगा कई case में हम देखेंगे यहां से कि यहां यहां कई cases होते हैं तो यह क्या है radius एम भी और क्या होगा qb और अब यहां कई cases होगे हम पहले cases लिख लेते हैं कि देखो अब मैंने एक result भी लिखा था कि इप चार्ज पार्टिकल देखो यहां से नोट वे यहां लेकता हूं है न कि if अब इस चार्ज पार्टिकल कि इस चार्ज पार्टिकल्स चार्ज पार्टिकल कि अब आप क्या होगा है कि है वेविंग सेम देखो द्यांजा सेम लिनियर मोमेंटम आर प्रोजेक्टिट आर प्रोजेक्टिट इन्द क्या होगा इन्द सेम मागनेटिक फिल्ट क्या होगा इन्द सेम मागनेटिक फिल्ट इन्द नेक द्यान से इन्द हम भोल सकते हैं आर विल्बी डियर्ट्ल पोस्टर क्या होगा पहले तो हम बोल सकते हैं कि in the same or different magnetic field ऐसे भी लिख सकते हैं या in the different magnetic field in the different different magnetic field then r will be directly proportional to क्या होगा inversely proportional to क्या होगा q into क्या हो जाएगा I mean क्या होगा product अब जैसे आप से मैं बोलूं क्या है या र फर्ल क्या होगा डैटली पोस्टनल तो क्या होगा r भी इंड mystery senior a q into b यहामने क्याование क्या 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 और पो crunchy क्या होगा greater the value क्या होगा क्यू इंट व्य क्या होगा except smaller W without radius of curvature and vice versa इसको curvature भी तो एक चीज यहां आप यहां लिखना है इफ यहां क्या लिखना है नोट में हम लिखते हैं कि क्या है इफ क्या होगा इफ पी इस क्या होगा एफ यहां लिखना है आर इनवर्सली पोर्शनल टो क्या होगा ठीक है क्या होगा आर इनवर्सली पोर्शनल टो क्या होगा वन अपॉन क्यूट ग्रेटर दचार्ज है नो एफ इसमॉलर विद्वी दखाओ क्या होगा रेडियर सब करवेचर एंड वाई से वर्सली पोर्शनल टो क्या होगा यहां दूसरा केस यहां देखो आए मिन सेकंड पॉइंट देख लो कि इफ चार्ज पार्टिकल जो कल मैंने बदाया था कि इफ इफ चार्ज अगार है जुआ क्या होगा अभी एफ चार्ज पार्टिकल इस प्रोजेक्टिर प्रोजेक्टिर नॉर्मल टो क्या होगा। normal to this to the magnetic thing the charge particle having some kinetic energy is projected तो सुम काइनेटीक इनेजी प्रजेक्टे नॉर्म तु देखो यहां क्या होगा आर और इकोल टू क्या होगा देंः रेडियस इकोल टू देखो M B upon Q B equal to P upon Q B और मैंने बताया था कि kinetic energy मैंने बताया था कि kinetic energy equal to P upon Q B तो P equal to square root of 2 M क्या होगा K E यह होगा न? या value रख दो तो R will be क्या होगा square root of 2 M K E upon क्या हो जाएगा Q square क्या होगा B square तो देखो यहां से तुम देख सकते हो कि इप क्या होगा? इप kinetic energy and magnetic fields same हो जाए इस case में क्या हो जाएगा? इप kinetic energy इप क्या होगा? इगेन इस case में हम note में लिखेंगे कि kinetic energy क्या होगा? constant हो जाए और बी क्या हो जाए constant हो जाए समझ में आया क्या होगा kinetic energy constant हो जाए और बी बी क्या हो जाए constant हो जाता हम बुल सकते हैं कि radius will be directly proportional to क्या होगा m upon क्या हो जाएगा अब यह दी मार लो कि particle charge particle क्या है चार्ज पार्डिकल क्या है जैसे एक एक्जामपल देख लो यहां कि if electrons and protons having same kinetic energy are projected जिसे देखो यहां कि यहां देखो एक्जामपल यहां देख लो कि if if electrons electrons and क्या होगा and proton proton having having same kinetic energy same kinetic energies are projected projected normal to the normal to the क्या होगा magnetic uniform magnetic field then then क्या होगा देखो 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 यहां लिग देता हूँ आर electron आरी का मतलब क्या है electron will be greater than क्या होगा R proton B में radius अब दो circular path corresponding to electron यह क्या होगा proton यहां मैं लिगे then there then मैं a symbol R E is उसके बाद लिखो R E is equal to क्या होगा R P और D लिखो R E is less than क्या होगा R P sorry C और D में none of these ले ले लो क्या होगा D option में लिखो हो ना ठीक है अब देखो क्या दिया हुआ है कि kinetic energy दोनों का क्या है same है और क्या है magnetic field semi uniform magnetic field में क्या है फेका जा रहा है तो इस case में हम बोल सकते हैं कि R E is directly proportional to क्या होगा देखो तो M upon क्या होगा Q ठीक है तो हम बोल सकते हैं कि charge क्या होगा for क्या होगा for for electron for E and E minus equal to क्या होगा तो हम बोल सकते हैं I mean charge E plus का मतलब क्या होगा charge of proton E minus का मतलब क्या होगा charge of electron तो हम बोल सकते हैं R E is directly proportional to क्या होगा mass तो आपको भी मालूम है कि हम जानते हैं कि R E upon क्या होगा R P I mean radius corresponding to proton and R E क्या है radius of the orbit corresponding to क्या होगा electron is equal to क्या होगा M E upon क्या होगा M P और this will be क्या होगा less than one तो हम भूल सकते हैं कि R E will be क्या होगा less than क्या होगा यह बात आपको समझ में आया कि जब भी क्या होगा if the charge more than one charge particles को सभी charge particles के क्या हो kinetic energy same हो और उसको semi-magnetic field में हम क्या करें फैक दें उस case में उनका जो radius of curvature होगा क्योंकि सभी जो particles होगे होगे different different circle पर क्या होगे move करेंगे magnetic field तो सभी circle का I mean radius जो होगा circle का हो क्या होगा R will be directly proportional to क्या होगा square root of M upon क्या होगा Q अब यदि चार सेम हो जाए तो जब चार सेम हो जाएगा तो हम बोल सकते हैं R will be directly proportional to क्या होगा square root of क्या होगा यदि alpha particle यहां होता यहां में एक और question लिख सकते है if electron proton and alpha particle है न क्या लिख केंगे if electron proton and and क्या होगा alpha particle having the क्या होगा same kinetic energy है न एक iot क्या है 20th iot में आया होगा question है दूसरा question देख लो यहां एक बता देता हूँ यह जेही का आया होगा question भी है तो इसमें कौन सा answer होगा rp जो होगा क्या होगा greater than क्या होगा rp दूसरा एक j क्या एक example देख लो इसमें कि कि इप दिया हुआ है कि एक proton deuteron है न एक proton देखो क्या है एक proton duteron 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 and alpha particle and and alpha particle having same same kinetic energy kinetic energies are projected in the same uniform in the same uniform magnetic field normal to the field normal to the field ठीक है and if rp rd therefore if rp comma rd and r alpha r r the rd i rd i rd i rd i rd i of their path then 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 आपको यह बताना है then option देखो क्या क्या देखो सोचना है r alpha equal to क्या होगा r alpha sorry rp equal to r alpha equal to rp r alpha is less than rd rd second option दिया हुआ है उसमे r alpha is greater than rd is greater than rp और third option दिया हुआ है वो दिया हुआ है r alpha r alpha equal to rp is greater than rd and d option दिया हुआ है यह दिया हुआ है r alpha equal to rp equal to rp equal to rd यह rd का है होगा अब बहुत point है इसी में ठीक है ते तुमको rd अब देखो क्या है पहले तो हम लिखते हैं solution में आप खुद से भी try कर सकते हो कि r is equal to क्या है पल लिख देता हूँ देखो mb upon क्या होगा qb is equal to क्या होगा p upon क्या होगा qb इसको लिख सकते हैं square root of क्या लिख सकते हैं 2k 2m 2m क्या लिख सकते है m k e upon क्या होगा q square root of m upon क्या होगा आप तुमको यह मालूम होना चाहिए कि प्रोटीन पर कितना चार्ज होता है पूलखस인지 तरह यह को बिखते हैं है अब हमला जख्वर में क्राविय। अरश्या अरप क्या होगा में पूलटान I mean मैं लिख रहा हूँ QP यहां लिख देता हूँ is equal to क्या होगा Q मैंने माल लिया ऐसे हैं तो charge of क्या होगा deuterone QD equal to क्या होगा QD is equal to क्या होगा sorry same charge of deuterone भी क्या होगा is equal to क्या होगा charge of proton ठीक है अब हम आते हैं क्या कि यदि charge of क्या होगा alpha particle alpha particle Q alpha लिख रहा होते हैं यहां क्या होगा two times ठीक है तो charge QP QD same होगा Q alpha जो होगा two times of charge of क्या होगा proton होगा यह point first है एक तुमको क्या करना है याद कर जाना है है ना क्या करना है याद कर जाना है तो इधर मैं लिख देता हूँ देखो यहां मैं लिख देता हूँ कि Q Q alpha is equal to क्या होगा two times Q आप क्या होगा Q D is equal to क्या होगा two times Q आप क्या होगा प्रोट क्या होगा याद कर जाना रण जाना तुमको है ना ठीक है यह important है क्योंकि यहीं नहीं आता है और सब तो आएगा यार क्या होगा तो यहां से समझ में आना मैं गलत तो नहीं लिख दिया ना तुमको उसके बाद देखो मास क्या होगा मास अफ प्रोटोन यदि मैं क्या होगा मास अफ प्रोटोन को हमने क्या माल लिया MP is equal to M माल लिया तो मास अफ क्या होगा डिटेरोन is MD is equal to क्या होगा 2 times mass of proton और यह जो होगा क्या होगा mass of alpha particle M alpha जो होगा हो क्या होगा 4 times mass of क्या होगा ठीक है यहां मैं लिख देता हूँ mass of alpha particle is equal to क्या होगा 2 times mass sorry 4 times mass of proton ठीक है is equal to क्या होगा 2 times mass of क्या होगा डिटेरो यह यहां बस वो गया और तो उसके बाद तो उसके बाद तो खुद से भी सल्व कर सकते हो यही यह था ठीक है अब हम क्या करें ratio निकाल ले हैं फिर आपने को मालुम चल जा गए समझ में आया तो यह आपको क्या करना है यही इंपोर्टेंट है यही आना चाहिए अब हम आते हैं यहां है ना अब हम लीखेंगे क्या लीखेंगे चलो Q अलफा और Q प्रोटॉन देख लेते हैं तो Q स्थूरी आलफा आर अलफा लिखते हैं आर अलफा पॉन क्या लिखते हैं आर पी इक्वल्टू क्या होगा म अलफा स्थूरी म पी यहां से लीखा है देखो आर अलफा M alpha upon क्या होगा Q alpha और Rp 2 ठीक है अब value रग दो यार तो देखो mass of alpha कितना है 4M 4M upon mass of proton M माना है equal to क्या है charge of proton हमने Q माना तो charge of क्या है alpha क्या है 2Q है तो यह देखोगी क्या हो जाएगा इसका मतलब क्या होगा R alpha equal to क्या हो गया R proton for the same kind R alpha equal to क्या होगा R proton तो देखो R alpha equal to क्या है R proton तो पहला option B option तो हो नहीं सकता first, second, or क्या होगा fourth हो सकता sorry first, third, or fourth हो सकता अब किसी एक का consider कर लो यार अब हम लिखते हैं क्या कि R चलो R P क्या लिखते हैं R P upon क्या लिखेंगे R D हमने इसमें देखो capital हमने ले लिए है तो तुम small ले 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 ना sorry R alpha और R P ठीक है यहां हमने लिखा R alpha और यह क्या हुआ R P यहां भी लिखेंगे R P upon हम लिखेंगे R R D यहां क्या लिखेंगे देखो M P upon क्या लिखेंगे M D equal to क्या लिखेंगे Q Q D upon क्या लिखेंगे Q तो देखो यह चार दौनों पे क्या होता है सेम होता है है न तो यह कितना हो जाएगा अवेलू रग दो तो R P upon क्या होगा R D is equal to क्या होगा is equal to M P Mass of proton M मान लिखेंगे तो यह कितना हो जाएगा M D क्या होगा Mass of Deton क्या हो जाएगा 2 times of क्या हो जाएगा, mass of proton ठीक है है ना देख रहे हो ना या तो और एक क्या हो जाएगा Q upon क्या हो गया Q एक एक एंसील हो गया, यहां से हम लिख सकते हैं देखो, rd is equal to क्या होगा, root 2 times rp mass radius of proton जो होगा, I mean rd जो होगा, क्या होगा, root 2 times क्या है, rp है तो हम बोल सकते हैं कि rd का जो value है वो क्या होगा, क्या होगा alpha, r alpha और rp से क्या होगा, बढ़ा होगा, इसका मतलब option कौन सा होगा, यह correct होगा, तो हम लिख सकते हैं यहां rp is equal to r alpha less than क्या होगा, rd यही correct अप्शन तो यहां option क्या है, एक गिला, ठीक है, ऐसे हम क्या करते हैं, सोचते हैं, ठीक है, तो यह आपको क्या है, ध्यान रखना है कि जब भी क्या होगा, कोई भी charge particle को, यह the same, more than one charge particle को, same kinetic energy से हम क्या करें, magnetic field में क्या करें, फैक दें, है ना, uniform magnetic field में, magnetic field के perpendicular, तो जो radius of curvature जो होगा, क्या होगा, जितने भी charge particle हैं, अलग-अलग radius, अलग-अलग circular path के move करेंगे, है ना, उनका radius भी क्या होगा, अलग-अलग होगा, तो radius जो होगा, क्या होगा, क्या होगा, ठीक है, तो इसके बाद हम, तीसरा जो इसमें एक टाइप पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा, देखो ध्यान से, थर्ड जो point लिखोगे, कि if the charge particle is accelerated through potential difference V and then projected in the uniform magnetic field, तो तीसरा जो इसका point पूछा जाएगा, देखो, कि यव, charge particle is accelerated, accelerated through a potential difference, या पतेंशील इपन्यट दिफ्रेंश लिए झर गव पोक्नेना गवबन कीवारे लाओं कि वह सर दुीन ठीक है यह द्यान आप क्या है यहां अब कुर्ष क्या है जब यहां भी पात होगा अब देखो क्या होगा अब वर्क-अनर्जी थीरम हम युज करें जो मैं नकल डायक्टी बताया था यहां आप देखोगे कि मुझे क्या करना है radius लिखने की देन क्या होगा then radius क्या होगा then radius आप दे क्या होगा आप दे पाथ circular circular path will be क्या होगा देखो r is equal to क्या होगा again मैं लिखना हो सभी mb upon qb is equal to क्या होगा p upon क्या होगा qb is equal to क्या होगा अभी लिखा था 2k e 2m 2m ke upon क्या होगा qb equal to अब यहां क्या लिखेंगे यार बता सकते हो अब work energy theorem यूज करो kinetic energy is equal to क्या होगा देखो यहां यहां हम जानते हैं यहां तक है ना अब हम लिखेंगे क्या कि from work energy theorem I mean यहां लिख सकते हैं from from क्या होगा from work energy theorem है ना तो kinetic energy is equal to क्या होगा charge into क्या होगा accelerating potential यह याद रखना है this is nothing but the क्या होगा charge charge और this is accelerating potential accelerating potential अब मुझे यहां यदि value रखनों तो आसानी से answer आ जाए गया है तो देखेंव यहां से I mean r is equal to क्या लिखेंगे हैं देखो the square root of 2m है ना q क्या होगा 2m q भी capital भी लिखना है ना upon क्या होगा q इसको ऐसे भी लिख सकते हैं r is equal to क्या लिखेंगे देखो ऐसे भी लिख सकते हैं 2m capital भी upon q इंटू क्या होगा ठीक है यह आपको क्या करना है दियान देना है यह भी हुआ sorry बीटा मत लिख ले ना है ना तो यहाँ radius जो होगा हो क्या होगा हम बोल सकते हैं कि यदि magnetic field क्या होगा यह ना तो यहाँ देखोगे कि अब यहाँ note में हम क्या लिख सकते हैं कि magnetic field क्या होगा uniform होगा क्या होगा magnetic field क्या होगा इफ यहाँ लिख दें कि इफ बी इस क्या होगा note में देख लो कि इफ क्या होगा इफ बी इस क्या होगा constant है मीन magnetic field क्या होगा constant होगा तो आर विल बी क्या होगा डाटलिक वोस्टर्ट हम क्या बोल सकते हैं एम भी अपॉन क्या होगा यहीं होगा ना है ठीक है यह भी क्या है accelerating potential है linear momentum नहीं है याद रखना है तो हम बोल सकते हैं कि for क्या होगा for electron and क्या होगा यहां लिखें कि क्या होगा for यहां लिख सकते हैं for क्या होगा electron and क्या होगा proton proton q क्या होगा r constant लिख सकते हैं यार तो यहां हम बोल सकते हैं कि r will be क्या होगा directly proportional to क्या होगा square root of m into क्या होगा mass this is क्या होगा mass ठीक है this is क्या होगा accelerating potential accelerating potential ठीक है तो यह जितना आप accelerating potential same हो जाए यहां एक question भी हो जागा देखो यहां लिखने कि क्या होगा if accelerating potential is same यहां लिख सकते हैं if if क्या होगा if यह ध्यान देना है तुमको accelerating potential same हो जाएगा तो r alpha जो r p जोगा हो क्या होगा r alpha से अब हम बोल सकते हैं कि यहां if क्या होगा if क्या होगा if अगला point क्या लिख सकते हो इसी में क्या होगा यहां लिखेंगे फर्स्ट पॉइंट लिख लो क्या होगा एक बीटा क्या होगा constant एंड भी क्या हो गया constant होगा तो हम क्या बोल सकते हैं कि आर विल भी डागली पोस्टन टू क्या होगा स्क्राइर रूट अपन क्या होगा कि मास अपन चार्ज होता अब यहां से लेट भी कर देता हूं कि मालनों कि क्या है यह ध्यान देना है कि जितना ज्यादा क्या होगा यहां से बोल सकते हो Q क्या होगा for क्या होगा electron simple electron and क्या होगा and proton proton Q यहां से से मुझा जायगा तो हम बोल सकते है कि R P will be क्या होगा R क्या होगा R E ठीक है क्या होगा if V is equal to constant V I mean accelerating potential और बी क्या होगा पॉस्टेट है ठीक है यह द्यान देना है तो आपको यह चीज़े माइंड में रखनी है इसके बाद एक वोश्चन इस पर हम देखते हैं फिर हम आते हैं और जो टाइप से हैं उसके बारे में हम देखें ठीक है देखो तो रेडियस का जो फर्मूला होगा पहले भी लिखा था फिर से मैं लिख देता हूँ यही एक याद रखो र इस इक्वल टू क्या होगा mb अपॉन qb ठीक है दूसरा क्या होगा p अपॉन qb तीसरा क्या होगा square root of 2m ke upon qb चौथा जो होगा square root of क्या होगा 2 है ना 2m capital b upon q into क्या होगा b square root of लिखाऊं टोटल तो यह आपको result क्या है mind में रखना चाहिए नहीं रटने की जरत नहीं है याद एक ही point तो याद रखना है रीडियस का और उसके बाद तुम वर्क एनर्जी थीरम मालूम हो तो तुम असानी से क्या कर सकते हो पूरे result निकाल सकते हैं अब यहाँ मैं एक question देखता हूँ है देखते हैं आप लोग है ना कि देखो क्या है कि क्या है प्रोटॉन देखो अभी जो question हम देखते हैं प्रोटॉन ए प्रोटॉन ए डिटिरोन ए एन अलफा पार्टिकल having having same accelerating potential या देखो simple में ए प्रोटॉन ए डिट्रॉन ए एन अलफा पार्टिकल having same accelerating accelerating potential are projected projected in the क्या होगा same uniform uniform magnetic field normal to the field normal to the क्या होगा ठीक है इव एगें लिखता हूँ आर आलफा आर आर पी आर डी एंड आर अलफा आर क्या लिखेंगे रीडियाई रीडियाई और देर पार्थ यहां पार्थ दें फस्ट आर अप्षन देखो और पी इस एक्वल कि आर पी आर के लिखना आर डी इस ग्रेटर देन आर पी इस ग्रेटर देन क्या होगा आर अलखा और डी जो है आविन नब देचे ठीक है यह आपको अब यदि हम देखो यहां क्या है सबसे पहले आपको क्या करना है रेडियस का, तो सोलूसन जैसे ही तुमको दीखे, तो पहले तो हम लिख देंगे, क्या लिखेंगे हैं क्या लिखेंगे हैं कि mass of और और तर्न इसमें कोई doubt नहीं है तर्क है उसके बाद यदि हम देखें तो अगला जो क्या है charge of alpha equal to क्या होगा 2 times charge of proton और charge on deuteron क्या होगा कि charge on proton बस यही तुमको important point माइन पर रखना है अभी मैंने यह बताया था यह आपको रट जाना चाहिए यह याद कर जाना चाहिए क्योंकि अभी हम समझ कर गे लिख रहे हैं यह समझना कुछ नहीं है एक chemistry का है chemistry तो उन्होंका तो बहुत अच्छा है तो इसलिए ध्यान रखना है ना अब हम क्या करें गे radius किसके term में लिखेंगे यार accelerating potential के term में तो यदि मैं लिखो r is equal to क्या लिखेंगे देखो 2m capital V upon क्या होगा q into क्या हो जाएगा यहां से हम लिख सकते है r is directly personal to क्या होगा square root of m upon क्या होगा अपने को क्या है मालूम चल गया कि आरपी इस ग्रेटर देन क्या होगा आरड़ी दूसरा इक्वेशन अब लिख सकते हैं है चलो यदि मैं लिख लूँ कि आर पी अपन आर अलफा इस इक्वल टू क्या लिख सकते हैं MP upon क्या होगा, M alpha into क्या लिखेंगे, Q alpha upon क्या होगा, Qp, क्या ही लिखेंगे यार, सही है, कोई डाउट नहीं है न, और value रख दो, तो जब value रखोगे, तो यह कितना होगा, Mp upon क्या लिखेंगे, 4, Mp into, 2, Qp upon क्या लिखेंगे, Qp, Qp, Qp cancel हो जाएगा, यहां देखो, Rp upon क्या होगा, R alpha is equal to क्या होगा, हमने मुझे यहां exact relation में लिख लेना चाहिए, देखो, यहां हम ऐसे करते हैं, original लिख लेते हैं, exact, तो इससे पाले, यहां हम क्या लिखेंगे, कि mass upon क्या हो जाएगा, 2, M, I mean क्या हो जाएगा, 1, Y क्या हो होगे, कि RD, जो है, क्या है, root 2 times क्या है, Rp है, तो exact relation मालम चल जाएगा, यहां भी आप देखोगे, कि यह क्या होगा, 1 upon क्या हो जाएगा, root 2, सही है, यहां हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, कि R alpha, R alpha is greater than क्या हैगा, root 2 times Rp, तो इससे मालम चल जा जा रहा है, कि R क्या होगा, alpha, हम बोल सकते हैं, कि R alpha equal to क्या होगा, RD is greater than क्या होगा, Rp, तो देखो, कोई option, ऐसे लिख सकते हैं, यहां, फिर उसके बाद तो हम option check कर लेना है, यहां हम क्या लिखेंगे, कि R, D is equal to R, क्या होगा, alpha, is equal to क्या होगा, root 2 times क्या होगा, ठीक है, यह result है, है न, इसके बाद देख लो, यहां से हम लिख सकते हैं, अब ऐसे option से यह दी देखेंगे, तो क्या लिख सकते हैं, R, D is equal to क्या होगा, R, alpha, is greater than क्या होगा, तो इसमें कोई option दिया हुआ है, क्या step का, है न, ने, option नहीं है, है न, तो, यहां, D जो option होगा, क्या होगा, correct option है, ठीक है, एक और, यह समझ में आया, तो, magnetic field के perpendicular, जो हम फेकते हैं, तो, क्या होता है, जो इसका path जो होगा, क्या होगा, circular होगा, है न, और, radius जो होगा, different, different factor पर क्या होता है, depend करता है, और, ऐसे हम क्या करते है, radius को calculate करते है, ठीक है, इससे numericals आता है, और, तो, अब आप, अब हम आते हैं, देखो, एक और simple example मैं बता रहा हूँ, three charge particle, देखो, three charge particles A, B, C are projected in the क्या होगा, uniform, uniform magnetic field, magnetic field, perpendicular, perpendicular, to the field, perpendicular, to the field, as, लिखेना, as shown in the, shown in, in the क्या होगा अप्धि, if their paths, if trajectory, trajectories are A, B and क्या होगा, C, sorry, if their trajectories are, they are corresponding, है से लिक लेना, corresponding, trajectories, are, soon, then, find the nature of chance, find the, क्या होगा, nature of chance, charge, की charge का nature क्या होगा, देखो, diagram क्या है, एक तुमको समझे है, यही क्या है, magnetic field है, uniform magnetic field है, हुआ है, this is uniform magnetic field, यहां से हमने क्या क्या पहें थे फैंका थे एक पार्टिकल ऐसे गया, दूसरा क्या है ऐसे, यह मांगो क्या है, इक पार्टिकल A है, दूसरा क्या है, B है और EC है, I mean पार्टिकल B जो है क्या है, state line के मुग कर रहा है, यह क्या इधर, gjutthse girl आपको क्या करना है charge का nature क्या होगा और यह home park लेना उसको home park लेना कि simple question है अब यहां कुछ हाम क्या करेंग का पॉ medium लिखेंगे कि जब भी क्या होगा कुछ important point लिखेंगे देखो क्या कि सबसे पाहले आपको कि यहां आपसे पूछा जाएगा कि magnetic field के द्वारा क्या होगा work done क्या होगा तो आप क्या बताओ तो आपको symbol लिखना है कि note में लिखना important point है देखो तो work done work done by क्या होगा magnetic field on क्या होगा charge on moving charge moving charge will be क्या होगा will be always always जीर हो ठीक है यह द्यान देखे ऐसा क्यों होगा आप बता सकते हो कि work done क्यों जीर होगा एक तो देखो work energy theorem से भी सोच सकते हो और दूसरा क्या है तुम यह सोच सकते हो कि जब भी क्या होगा uniform magnetic field में या non-uniform magnetic field भी होगा यार तो magnetic force क्या होगा velocity पर क्या होगा perpendicular होगा है ना motion पर क्या होगा अलवेज क्या होगा perpendicular होगा इसलिए work done क्या होगा अलवेज क्या होगा तो यहां क्या होगा जैसे हमने यहां देखा uniform non-uniform कुछ भी हो ठीक है हमने यह uniform consider कर लिया है कि दियान देना कि मालो कि हमने ऐसे फैक दिया है ऐसे है ऐसे फैक दिया और जब ए पॉजिटिव चार्ज है ऐसे सोचो ऐसे फैक दिया है बात में हम देखेंगे ऐसे जाएगा यहां क्या होगा इसका path जोगा तो हर जगह आप देखोगे magnetic force होगा क्या होगा अलवेज हर जगह क्या होगा path पे क्या होगा tangent इसका displacement इधर है और force क्या है तो यहां हम बोल सकते हैं कि F end क्या होगा displacement I mean D क्या होगा perpendicular होगा तो work done क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा दूसरा work energy theorem से भी क्या होगा कि delta K is equal to क्या होगा क्योंकि kinetic energy sorry magnetic field क्या करता है जब भी क्या होगा whenever we project any charge particle in the magnetic field इधर क्या होगा uniform होगा या non uniform होगा it does not matter तो उसका काम क्या होता है उसके motion को क्या करना motion direction को क्या करना change करना तो इस case में speed क्या हो जाएगा constant हो जाएगा इसलिए work done क्या हो जाएगा तो यही क्या होगा दिश इखो इधर भी क्या होगा state line होगा इधर भी path क्या होगा जैसे यह magnetic field से निकलेगा तो path state line हो जाएगा और इधर path क्या हो जाएगा curve हो जाएगा I mean circular arc हो जाएगा इधर कहीए radius होगा बाद में हम देखेंगे तो पहला point किया है कि whenever charge particle is projected in the magnetic field either क्या होगा uniform and non-uniform magnetic field तो magnetic force के दोरह जो work done होगा हो क्या होगा always क्या होगा zero होगा always zero होगा ठीक है दूसरा लिखोगे कि magnetic force I mean speed of the charge particle in the magnetic field always क्या होगा remain constant क्या होगा speed जो होगा always क्या होगा magnetic field में क्या होगा तो लिख देंगे कि whenever when ये क्या होगा charge particle is projected projected in the क्या होगा magnetic field magnetic field magnetic field देखो यहां मैं लिख देता हूँ non uniform और uniform और स्वागा देखो होगा और सीच अजी धे और सम्हाट हुआ। देखो क्या होगा देखो मैं में क्या होगा ठीक है समझ में क्या होगा यदी सी में हम क्या लिखेंगे कि मैंग्टूट और फॉर्स क्या होगा फॉर्स नहीं कॉंस्टेंट होगा ठीक है मैगनेटिक फॉर्स पॉंस्टेंट नहीं होगा क्योंकि डारेक्शन क्या होगा चेंज होगा लेकिन डी में लिख सकते हैं क्या होगा मैगनेटूट क्या होगा पॉंस्टेंट हो सकता है कब जब क्या हो B constant और नहीं भी हो सकता है कब जब भी क्या हो nut constant ठीक है? ए देया देला है उसके बाद आप angular momentum भी देख सकते हैं वह हो चाहिक कभी कभी पुछा जाता है तो किस कीस में क्या होगा? kinetic energy constant होगा linear momentum का magnitude constant होगा linear momentum constant नहीं होगा velocity उसके बाद एक और point लिख लेना जो important है कि magnetic force जो होता है वो क्या है? non conservative force है magnetic force is non conservative conservative force ठीक है? hence magnetic potential magnetic potential is not defined not defined for charge moving in charge moving in magnetic magnetic मैंने बता था कि जितने भी velocity dependent forces होते हैं तो in general क्या है? non conservative nature के होते हैं ये work power energy जब हम पढ़ रहे थे तो आँ हमने ये देखा था इसलिए potential energy magnetic as like electric potential energy कोई भी charge को हम electric field में फैख दें तो obviously उसके साथ क्या होता है? ये electric field में रख दे तो उसके साथ potential energy associate होता है जिसको electrostatic potential energy बोट है उसी तरह similar way से हम किसी भी moving charge जब charge क्या हो magnetic field में move कर रहा हो उस case में हम magnetic potential energy उसके लिए define नहीं करते हैं क्यों क्योंकि magnetic field जो होता है क्यों होता है magnetic field और magnetic force दोनों आप लिख ले ना कि magnetic field and magnetic force क्या होता है non conservative nature का होता है ठीक है? तो आज की class में बस इतना ही इसके next lecture में इस से related और भी कुछ इसमें types देखेंगे ठीक है? तो I think Monday को आपका एक magnetic force on the moving charge केंगे कुछ variation है इसमें तो उसको हम देखेंगे तो Monday तक क्या होगा इस chapter जो होगा आपका finish हो जाएगा उसके बाद 8 magnetism और बार magnet के बारे में हम बढ़ेंगे ओके, thank you आज की class में बस इतना ही